हेलो एवरीवन, आज मैं आपको इस वीडियो में यह बताने वाला हूं कि अगर आपकी Gmail id किसी कारण डिलीट हो गई है या आपने अपनी Gmail id को डिलीट कर दिया था बट अब आप उस Gmail id को रिकवर करना चाहते हैं बट आपको ना ही Gmail id का पता है और ना ही उस Gmail id का password पता है, तो आपको उस Gmail id को रिकवर करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आज आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में इसी तरह की ही प्रॉब्लम को पूरी तरह सॉल्व करने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आइए शुरू करते हैं। Gmail id को रिकवर करने के लिए आपको क्रोम ब्राउजर ऐप को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ accounts.google.com search करना होगा। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको इस गूगल अकाउंट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का एक पेज खुल के आएगा, जहां पर आपको email id fill करने का ऑप्शन आएगा, बट आपके पास Gmail id नहीं है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यह बात जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके पास जिस फ़ोन नंबर से आपने Gmail id बनाई थी, अगर आपके पास वो फ़ोन नंबर नहीं है तो आप अपनी Gmail id को रिकवर नहीं कर सकते। Gmail id recover करने के लिए आपके पास वो फ़ोन नंबर होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर नहीं है तो आप अपनी Gmail id को रिकवर नहीं कर सकते। अगर आपको जो आपने Gmail id delete की थी उस Gmail id का नहीं पता तो यहाँ पर सिंपली आप फॉरगॉट ईमेल पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने फ़ोन नंबर का ऑप्शन आएगा, जहां पर आपको उस फ़ोन नंबर को फिल कर देना है जो आपकी Gmail id में रजिस्टर्ड था। चलिए इसको फिल कर लेता हूं। फिल करने के बाद यहां पर आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको first name and last name fill करना होगा। ये फर्स्ट नेम और लास्ट नेम वो वाला फिल करना है जिस समय आपने Gmail id बनाई थी, तो उसमें जो आपने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिल किया था उस नाम को यहाँ पर फिल करना है। जैसे मैं यहाँ इस फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद अब यहाँ आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कंफर्म करने के लिए एक कैप्चा आएगा, जिसको यहाँ पर आप फिल कर देना। जैसे मैं यहाँ पर इसको फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद अब यहाँ आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको आपके नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड भेजा जाएगा, जिससे आपकी Gmail ID recover हो सके। तो यहाँ पर आपको एक सेंड का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सिंपली यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन नंबर पर एक कोड आएगा, जिसको यहाँ पर फिल कर देना। चलिए इसको मैं फिल कर लेता हूँ।
फिल करने के बाद अब सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करते हैं, जो जीमेल अकाउंट हमने डिलीट किया था और जिस जीमेल अकाउंट को हम भूल गए थे वो जीमेल अकाउंट यहाँ पर आपको मिल गया। यहाँ पर अब आपका जीमेल अकाउंट तो मिल गया है, बट अब पासवर्ड जानना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए आपको सिंपली पहले अपने जीमेल अकाउंट को चूज कर लेना होगा जिस जीमेल अकाउंट को आप रिकवर करना चाहते हैं। जैसे सिंपली मैं यहाँ पर फर्स्ट वाले जीमेल अकाउंट को चूज कर लेता हूँ। चूज करने के बाद अब आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको एंटर your password का ऑप्शन दिख रहा होगा, बट आपको इस जीमेल आईडी का पासवर्ड नहीं पता है, तो इसके लिए आपको सिंपली फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने जीमेल अकाउंट को साइन इन करने के बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, जिसमें से आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जहां पर आपका नंबर शो हो रहा है। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, जिसको यहाँ पर फिल कर देना। जैसे मैं यहाँ फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद अब यहाँ आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इस तरह के ऑप्शन खुल जाएंगे, तो आप simply try another way to sign in पर क्लिक कर देना। जैसे मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर जो भी आपके फ़ोन में स्क्रीन लॉक पिन होगा उसको यहाँ पर फिल कर देना। जैसे मैं इसको फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद अब यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। जैसे ही यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक तो अपडेट पासवर्ड, एक कंटिन्यू। तो आप सिंपली अपडेट पासवर्ड पर क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा, जहां पर आप अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ मैं सिंपली अपनी जीमेल आईडी का पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। अब यहाँ मैं पासवर्ड को कंफर्म कर दूंगा। करने के बाद अब यहाँ सिंपली सेव पासवर्ड पर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका जीमेल अकाउंट रिकवर हो गया है। जिस जीमेल अकाउंट को मैंने रिकवर किया था वो यहाँ पर शो हो रहा है, जैसा आपको यहाँ दिख रहा होगा। आप भी इसी तरह ही अपने जीमेल अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी भी जीमेल अकाउंट को रिकवर करने में प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।